ओम स्री गनेशा है ने माद उस तो आपका हर्दिक स्वागत है इस यूट्व चैनल में दोस्तो आज के रा सिफल में हम बात करने वाले हैं आज के दिन आपको किन चीजों से साओधानर होगा किन चीजों से आपको फाइदा होगा आपका वेफसाई और बिजनेस कैसा रहेग केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और स्वस्त की महत्मुन जानकारी हम आपको देंगे दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लोग उस रिक्वेश्ट है अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोट्फिशन की बेल को भी द जित्र और अपने नीजी जीवन में सफलता हासिल होगी हलाकि आपको अती उत्सा में आकर कोई भी गलत निरने लेने से बचना होगा जियां दोस्तों आज आप अपने कार्ये पर पूरा दियान देंगे जो पीछे से कुछ कमी आ रहीती उन्हें भी दूर करने की आप आज कोशिस करेंगे जियां दोस्तों और अपने काम को समय पर और बेहत अच्छे तरीके से करने में आप पूरा दियान लगाएंगे इससे आपको सकारत्मक नतीजे हाजिल होगे साथी साथ अच्छे भोजन का भी आज आप आनंद लेंगे भाई-भेनों का पूरा सियोग भी म बेवजे की यात्राएं भी आज आपको करने पड़ सकती हैं जियां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहने वाला है आज छोटी मोटी समझ चाएं उत्पन हो सकती हैं आज आपको पारिवारिक वाद विवाद से भी बचना होगा अपनी लवलाइट कैसी रहने वाली है विवाद जातकों के लिए यह समय बहुत अच्छा रहेगा आप अपने जीवन साती के पृति पूर्ण रूप से समर्पित रहेंगे आपका जीवन साती भी आपका पूर्ण सहीयोग करेगा आज आपके दोस्त का विश्वास आपके उपर स कम हो सकता है उन्हें भरुसत दिलाने के लिए कि आप उनसे बहुत प्यार कते हैं उन्हें कोई अच्छा सा उपार दें और अपने साती से सम्मान पूरुप बात करें जी हां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका विवसाय और कैरियर कैसा रहेगा यदि आज आज आपके कारोबारी जीवन पर द्रश्टी डालें तो आपको धन संपत्ती मिलने के योग बन रहे हैं यदि आप तरल पदार्तों से जुड़े विवसाय करते हैं तो आपको खुब सफलता मिलेगी जो जातक इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी छेतर में काम करते हैं उन्हें अच्छे नतीजे हसिलोंगे आज कारिय चेतर में आपकी कारिय कुसलता से आपके सहकर्मी और वरिष्ट अधिकारी आप से खुश रहेंगे जिहां दोस्तों इससे आपका मन बहुत ही परसं होगा खुष होगा आज नौकरी पैसा जातकों को भी अच्छे नतीजे हसिलोंगे फिद् आपको कबज की बिमारी भी हो सकती है अपने खानपान में आपको तरल पदार्तों को भी सामल करना चाहिए वहीं खुद को फिट रखने के लिए आपको नियमित योग अब्यास और प्रनायम करना चाहिए